नमस्कार, वैष्णवी इजी लाइफ में आप सबका स्वागत है। आज हम karelakaachar बनाएंगे बिल्कुल आसान तरीके से, आप सबको अच्छी तरह से समझ में आएगा। आप लोग कमेंट करके कई बार पूछते हैं कि विनेगर डालें कि ना डालें, काला नमक डालें कि ना डालें, हमारा करेला सूखा नहीं, इसमें नमी है, किस तरह से बनाएं, नमक डालकर करेले को धोएं कि ना धोएं। इसलिए मैं आज आप सबको अच्छी तरह से समझा रही हूँ। पहली बात तो आप सब करेला और आम अच्छी तरह से धो लें। आज मैं आम से बनाऊंगी। और धोने के बाद जिस पानी से करेले को धोते हैं वही पानी सूखना चाहिए। और karelakaachar बनाएं तो करेले के अचार में कुछ खट्टा होना चाहिए, जैसे कि आप विनेगर डाल सकते हैं। विनेगर ना डालें, सीजन हो तो ये कच्चा आम डाल सकते हैं। आधा किलो करेले लें तो तीन आम ले लें मीडियम साइज के। और अगर आम के सीजन ना हो तो आप नींबू डाल सकते हैं। आधा किलो करेले में चार से पाँच नींबू का रस निचोड़ कर डाल सकते हैं। और नहीं तो आप आधा किलो करेले में पचास ग्राम इमली डाल सकते हैं। इसके लिए कुछ खट्टा होना चाहिए। यदि आपको खट्टा ना पसंद हो तो कुछ खट्टा ना डालें, सिर्फ करेले को मसाले के साथ बना लें, तब भी बहुत अच्छा बनता है। तो मैं करेले और आम के धोकर इसका पानी सुखा ली हूँ। अब आम को छील लेंगी पहले इस तरीके से, तीनों आम का छिलका उतार ले रही हूँ। आम को छील लिए, अब करेले को हम काट लेंगे। ये वाला हिस्सा निकाल दें। और करेले को आप चाहें तो ऐसे गोल पीस काट सकते हैं, ऐसे छोटा छोटा और पतला काटें, मोटा ना काटें। और चाहे तो थोड़ा सा लंबाई में काट लें, अपनी मनपसंद पीस काट सकते हैं, जैसे आपको अच्छा लगता हो। इस तरह से भी काट सकते हैं, पतला पतला। हमें ऐसे अच्छा लगता है इसलिए मैं ऐसे ही बनाती हूँ। ये देखें आप, करेले आप जब ख़रीदें तो थोड़ा नरम लें, बहुत मोटा न लें ताकि उसका बीज ज़्यादा मोटा ना रहे। और धोने के बाद इसे एक घंटा पंखे के नीचे रख देंगे ना तो इसका पानी सूख जाएगा। इसको भी काट के तैयार कर लिए। आम को इस तरह से काट के डालेंगे, पतले पतले इसके ऐसे परत निकाल लेंगे। इस तरीके से तीनों आम को हम कर लेंगे। इसे गुठली तक ऐसे खरोच कर निकाल लें। और आम भी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, अगर आपको खट्टा ज़्यादा पसंद हो तो आम ज़्यादा डाल लें, नहीं तो एक आध पीस कम कर सकते हैं।
करेले को इसमें ले लेंगे। इसमें दो चम्मच नमक डाल देंगे और नमक डालकर अच्छी तरह से मिला लेंगे। सारे करेले के टुकड़े में नमक लगना चाहिए। नमक लग चुका है इसमें। अब इसे ढक कर रख दे रहे हूँ कम से कम पंद्रह से बीस मिनट के लिए। ये खड़े मसाले हैं जो भून लेंगे। इसे आप तेज़ धूप में दो तीन घंटा सुखा भी सकते हैं। इसकी नमी ख़त्म करनी है। मसाला भूनने के लिए पहले धनिया डाल देंगे। धनिया को पहले ही साफ़ कर लें। ये चम्मच है, इस चम्मच से पाँच चम्मच मैं धनिया ले ली हूँ। धनिया थोड़ा ज़्यादा डालते हैं अचार में और सौंफ, और दो चम्मच सौंफ है, दो चम्मच जीरा, एक चम्मच मेथी दाना। गैस का फ्लेम लो करके इसे थोड़ा भून लेंगे। बहुत कलर नहीं चेंज करना है, मसाले में चटकने का आवाज़ आने लगे तो गैस बंद कर दें। मसाला भून चुका है, गैस ऑफ करके इसी गरम गरम में एक चम्मच अजवाइन डाल देंगे और एक छोटा चम्मच कलौंजी, जिसे मंगरेल भी बोलते हैं, और तीन चम्मच सरसों डाल देंगे। मैं काली सरसों डाली हूँ, आप राई या पीली सरसों जो आपको मिल जाए वही डाल दें। इसे थोड़ा सा ठंडा करके पीस लेंगे। इसमें सरसों का तेल डाल दे रही हूँ। तेल को धुआं उठने तक गर्म करेंगे और ढाई सौ एम एल तेल ले लिए हैं। तेल से धुआं उठने लगा, गैस ऑफ कर देंगे। भुना हुआ मसाला ठंडा हो चुका है। मिक्सी के जार लेंगे, इसे पीस लेंगे। मसाला पीस के तैयार कर लिए, थोड़ा दरदरा ही पीसें। करेला को रखे लगभग बीस मिनट हो गया। कई लोग कमेंट में पूछे हैं कि करेला को जब नमक लगाकर रखते हैं पंद्रह बीस मिनट के लिए, उसके बाद पानी से धो लें, तो पानी से नहीं धोना है करेले को, क्योंकि करेला धोकर पहले ही सुखा लेते हैं। तो अब जब नमक लगा कर रखे हैं तो इसको पानी से दोबारा नहीं धोना है। अगर अब हम पानी से धो देंगे तो इसके अंदर सारा पानी चला जाएगा, सूखना मुश्किल होगा, अचार ख़राब होने का चांस रहता है। नमक लगाने के बाद ना धोएं। तेल थोड़ा ठंडा कर लें तब मसाले डालें, नहीं तो मसाले जल जाएंगे। इसमें चौथाई चम्मच हींग डाल देंगे, अच्छा टेस्ट आता है। अब इसमें मैं एक करेला डाल दे रही हूँ और एक करेले का पानी आप देख रहे होंगे, एक करेला का पानी है जो नमक डालकर मिक्स करके रखे थे, इसको भी डाल देंगे, अचार ख़राब नहीं होता। इसी तरह से मैं आम का भी अचार बनाती हूँ। जो मसाले अभी भून कर पीस लिए थे वो है, इसे डाल देंगे। इसी चम्मच से तीन चम्मच लाल मिर्च ले ली हूँ, इसमें कश्मीरी लाल मिर्च भी है, ये तीखी नहीं होती है। दो चम्मच हल्दी पाउडर, छोटा चम्मच था।
और लहसुन के कलियाँ हैं, लगभग पचास ग्राम ले लिए थे। यदि आप लहसुन ना खाते हो तो स्किप कर सकते हैं। एक चम्मच नमक डालूँगी, क्योंकि जब करेला रखे थे बीस मिनट के लिए तो नमक के साथ ही मिला कर रखे थे, तो उसमें दो चम्मच नमक डाले थे। अब मसाले मिक्स कर लेंगे और मसाले सारे इतना अच्छा से मिक्स करें कि करेले के टुकड़े में अच्छी तरह से कोट हो जाए। जो आम छील के रखे थे उसे डाल देंगे। तेल थोड़ा और डाल दे रहे हैं, हमें कम लग रहा है, गर्म हुआ तेल है ये। अब मिला लेंगे। इस अचार को आप बनाएंगे इस तरीके से तो दो तीन साल तक रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होता है। मैं कई बार बनाकर रख कर देखी हूँ, इसलिए आप सबको बता रही हूँ। अचार को इसमें निकाल लेंगे ताकि जल्दी से ठंडा हो जाए। बिना ठंडा हुए इसे किसी कंटेनर में ना भरें। और जो भी बर्तन अचार बनाते वक्त यूज करें उसमें बिल्कुल पानी ना लगा रहे। जैसे ये चम्मच है, ये कटोरी है, कढ़ाई, जो भी बर्तन यूज करें उसमें पानी बिल्कुल नहीं लगना चाहिए। अचार का दुश्मन पानी ही होता है। यदि किसी बर्तन में पानी लगा रहेगा, आपके हाथ में पानी लगा रहेगा या बारिश के नमी वाली हवा लग जाएगी तो आपका अचार ख़राब हो सकता है। तो ऐसे कंटेनर लें साफ़ सुथरा, उसमें भर लें। इस तरीके से भर लेंगे। थोड़ा जितना अचार हो उतना बड़ा कंटेनर ले लें। छोटा कंटेनर है, जो अचार हमारा बचा हुआ है हम इस कंटेनर में रख लेंगे। आप धूप में रखें इस तरह से, तो ऐसे ढक्कन लगाकर ना रखें क्योंकि इसमें धूप सीधा नहीं लगेगी। आप कोई साफ़ सुथरा कपड़ा लें और इस तरह से बांध दें। इस तरह से बांधकर आप धूप में रखेंगे तो इसमें कोई बाहर की धूल मिट्टी नहीं जाएगी। आपका अचार भी अच्छी तरह से सूख जाएगा और जल्दी से अचार पक के तैयार हो जाएगा। धूप लगने से तेल मसाला जल्दी पक जाता है, अचार गल जाता है। आम की तरह ये तीन चार दिन में खाने लायक नहीं होता है, थोड़ा कड़ा होता है, इसलिए थोड़ा टाइम लगेगा। आप धूप में रखेंगे तो जल्दी खाने के लिए यह अचार तैयार हो जाएगा और छाया में रखेंगे तो कुछ टाइम लगेगा। लेकिन अगर कई साल के लिए अचार रख रहे हैं, जैसे छः महीना या साल भर, दो तीन साल के लिए, तो अचार में तीन चार दिन के बाद ऊपर तक तेल भर दें ताकि अचार तेल में डूबा रहे। आपका अचार कभी ख़राब नहीं हो सकता है।
आप सब पूछते हैं क्या हम अचार में काला नमक डाल सकते हैं? काला नमक आप डाल सकते हो, उससे अचार ख़राब नहीं होता है। दोनों नमक फिफ्टी फिफ्टी डाल दें, आधा सादा नमक डाल दें जो डेली खाने में यूज करते हो और आधा काला नमक डाल दें। इस तरीके से आप अचार बनाएंगे तो आपका अचार कभी नहीं ख़राब होगा। बस नमी से बचाएं इसे। और वीडियो पसंद आने पर लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। आपका अचार कैसे बना अपना अनुभव भी हमारे साथ शेयर करें। और हमारे चैनल पर आप पहली बार आए हों, अभी तक सब्सक्राइब न किए हों तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन बटन दबा लेंगे तो हमारी लेटेस्ट रेसिपी के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे।